कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि घर में Negative energy है और Negative energy हो तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। देखिए, सबसे पहले तो ये ज़रूरी हो जाता है कंफर्म करना कि Negative energy जैसी कोई चीज़ हो, है भी कि नहीं है, या सिर्फ ये हमारा वहम ही है। अगर कोई व्यक्ति जीवन में संघर्ष कर रहा है तो दोष Negative energy पे देना आसान है, लेकिन उसको ये समझना चाहिए कि क्या जो वो प्रयास कर रहा है वो सही है, सार्थक है, या उनमें ही कमी है। क्योंकि अगर व्यक्ति प्रयास करता है और उस प्रयास में ही कमी है तो फिर कामयाब होना लगभग नामुश नामुमकिन ही हो जाता है, मुश्किल ही हो जाता है। इसलिए सिंपल सी बात यह है, व्यर्थ की बातों पर ध्यान ना दे के व्यक्ति एक चीज़ समझे कि ये सब कुछ जीवन में जो भी कुछ होता है वो उसके ही कर्म होते हैं। जो लोग अपने कर्मों पे ध्यान देते हैं वो अपनी किस्मत को बदलने की पूरी ताकत रखते हैं। Negative energy हो आसपास, लेकिन आप अपने आप को इतना पॉजिटिव कर लें, इतनी सकारात्मक ऊर्जा से भर लें, तो Negative energy आपको कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। ये मैं आपको पक्के तौर पे कह रहा हूँ, आप आजमा के देख लेना। अपने आप को सकारात्मक तौर पे कैसे भरा जा सकता है? अपने आप को सकारात्मक तौर पे भरने का जो मतलब है वो ये है कि सकारात्मक सोचें और सकारात्मक करने की कोशिश करें। कई लोग होते हैं ज़रूरत से ज़्यादा ही नकारात्मक सोचते हैं, ज़्यादातर लोग नेगेटिव ही सोचते हैं, कुछ भी काम करने लगते हैं, ज़रा सी असफलता मिलती है तो उनका हौसला हिम्मत पूरी तरीके से टूट जाता है और वो सोचते हैं कि नहीं बस ख़त्म हो गया यहीं पे, अब इसके आगे कुछ नहीं बचा, किसी भी तरीके से अब कामयाब हो ही नहीं सकते। आप खुद कल्पना कीजिए, क्या कोई व्यक्ति कोई जंग जीत सकता है जब वो पहले से ये दिमाग में सोच के चले कि वो हार जाएगा? आप कभी कोई लड़ाई जीत ही नहीं सकते अगर दिमाग में पहले से ये सोच के चलते हो कि हम कभी सफल नहीं होंगे। सफलता होने के लिए, सफल होने के लिए दिमाग में पूरी तरीके से आश्वस्त होना बहुत ज़रूरी है कि सफलता हमारी पक्की है अगर हम मेहनत करेंगे। लेकिन जब व्यक्ति इस किस्म की बातें सोचता है तो वो किसी भी तरीके की असफलता की कल्पना ही नहीं करता, किसी भी प्रकार के संघर्ष की कल्पना ही नहीं करता। उसको लगता है कि मैं प्रयास करूँगा और पहली बार में पहली बार में सफल हो जाऊँगा, और जब उसका सामना संघर्ष से होता है तो वो टूट जाता है, क्योंकि ऐसा उसने सोचा ही नहीं होता। अब यहाँ पे दोष किसको दिया जाएगा? दोष उसकी सोच को ही दिया जाएगा, क्योंकि अगर वो इस संघर्ष के लिए, इस फेल फेलियर के लिए तैयार रहता तो वो अपने आप को इस स्थिति से निकाल सकता था, वो संभल जाता। लेकिन उसने खुद को इस चीज़ के लिए तैयार ही नहीं किया था। इसलिए जब भी कोई भी काम करते हो आप, इस बात को दिमाग में रखना कि सफलता पहली बार में नहीं मिलेगी, बहुत संघर्ष करने पड़ेंगे, लेकिन अंत में सफलता मिल जाएगी। ये बातें, संघर्ष वाली बात तो आदमी दिमाग में लेके ही नहीं आता। और जैसे कुछ लोग बोलते हैं, जैसे किसी कुछ लोगों के मन में प्रश्न होता है कि घर में शायद कोई Negative energy है जिसकी वजह से कोई सफल नहीं होता या कोई बीमार है तो ठीक नहीं होता, किसी की नौकरी ठीक नहीं लगती, किसी की शादी, रिश्तेदारी, ये सब नहीं ठीक से चलता, तो उसके पीछे क्या कोई Negative energy है? तो मैं बस एक बात कहूँगा, Negative energy जो होती है बेसिकली वो हमारे माइंड की सोच ही होती है। अगर हम जैसा सोचते हैं वैसा हो जाते हैं। जैसे अगर एस्ट्रोलॉजी की भी बात करें तो एस्ट्रोलॉजी में भी तो सारा खेल कर्म का ही है। अगर कर्म करोगे तो वैसा ही फल होगा, वैसा ही रिजल्ट होगा। अब कई लोग कहते हैं कि हम किसी वजह से कर्म नहीं कर पा रहे, तो कर्म ना करना भी एक किस्म का कर्म ही होता है। जैसे सपोज़ कोई सपोज़ कोई एग्ज़ाम एग्ज़ाम के फार्म निकलते हैं, अब कोई व्यक्ति है वो भरना चाहता है और नहीं भरना चाहता, भरना भी कर्म है और ना भरना भी कर्म है, दोनों ही कर्म है। ऐसा नहीं है कि आपने कुछ नहीं किया तो वो कर्म नहीं है, वो भी कर्म ही है, उसको भी कर्म में ही गिना जाएगा। इसलिए जो व्यक्ति अपने रिलेशनशिप को लेके परेशान है और वो उसको ठीक नहीं करते हैं या किसी वजह से समझ नहीं आता, तो वो भी कर्म ही कर रहे हैं, ठीक ना करने का कर्म। और अगर वो ठीक करना चाहते हैं तो उनको प्रयास करना पड़ेगा, प्रयास से ही सफलता मिलती है। और ज़्यादा ये लोग जैसे सोचते हैं कि शायद हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे किसी किस्म की Negative energy है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको इन चीज़ों में विश्वास है तो आप किसी भी किस्म का जो मंत्र होता है, अगर आपकी जिस भी मंत्र पे श्रद्धा है, चाहे वो एक अक्षर का है, चाहे वो जितने भी अक्षर का मंत्र है, उसका आप जाप करें। सुबह शाम थोड़ी देर दस पंद्रह मिनट करना चाहें कर सकते हैं, या दो चार मिनट करना चाहें, जितनी भी आपकी श्रद्धा है, जितनी देर भी करना चाहें, जिस भी मंत्र में आपकी श्रद्धा है, उस मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो आपकी आत्मा होती है वो शुद्ध होती है और आपके आसपास की जो ऊर्जा होती है, चाहे नकारात्मक ऊर्जा ही हो, चाहे किसी ने कुछ किया कराया ही हो, वो आपके ऊपर असर नहीं करता है। क्योंकि ये जो मंत्र होते हैं ये सिद्ध मंत्र होते हैं। इसलिए अगर किसी को इस बात का वहम है कि किसी ने कुछ किया कराया है या जहाँ पे हम रहते हैं वो जगह अपवित्र है, तो इस किस्म की अगर बातें दिमाग में चलती हैं तो इनका सीधा सा और सरल उपाय यही है कि आप जिस भी मंत्र में आपकी श्रद्धा है उसका जाप करें और जितना करना चाहें उतना करें। ये भी कुछ नहीं है कि आपको इतना ही करना है, चाहे आपका दिल एक दो मिनट का करता तो एक दो मिनट करें, ज़्यादा का करता तो ज़्यादा का करें, कम का करता तो कम का करें, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि इस किस्म के जाप करने से भी अगर आपके आसपास कुछ भी किसी भी किस्म की बाधा है तो वो अपने आप ही दूर हो जाती है। क्योंकि जहाँ पे इन सिद्ध मंत्र, जो भी मंत्र हैं वो सब सिद्ध ही होते हैं, किसी भी मंत्र का जाप किया जाता है तो जो भी नकारात्मक ऊर्जा आपके आसपास होती है तो वो ठहर नहीं सकती।
बाकी एक नकारात्मक ऊर्जा नकारात्मक विचारों से भी उत्पन्न होती है, जो कि मैंने बता ही दिया। तो बस प्रयास करें, प्रयास करने से सफलता मिलती है, लेकिन अगर ये सोचते रहेंगे कि हम प्रयास ही नहीं कर पा रहे और अपने आप को व्यर्थ की चीज़ों में, व्यर्थ के अंधविश्वासों में लगाए रखेंगे तो फिर सफलता कभी नहीं मिलेगी। और जो लोग यही सोच लेते हैं कि अब तो जो कुछ होना तो हो गया, सब बर्बाद हो गया, अब कुछ बचा ही नहीं है जीवन में, क्योंकि बहुत से लोग ऐसा भी सोचते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। जब तक सांस है तब तक आस है, ये बात पक्की बात है, असली बात है। जब तक व्यक्ति लड़ सकता है, जैसे जब तक संघर्ष कर सकता है तब तक करे, क्योंकि कभी भी व्यक्ति का जीवन बदल सकता है, कोई भी एक विचार उसका जीवन बदल सकता है। तो प्रयास करते रहना चाहिए और वक्त कभी एक जैसा नहीं रहता। प्रयास करना भी एक किस्मत को बदलने वाली बात है। पिछले जन्म में जब ने जो भी कुछ किया हो, अब वो कर दिया, वो हो गया, उसमें कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अब भी हम जो भी कर्म करते हैं उससे आगे आने वाले भविष्य को इसी जन्म में बदल सकते हैं। लेकिन अगर हम ये सोच के बैठ जाएँगे कि अब तो कुछ कर ही नहीं सकते, अब तो बस हमारा वक्त ख़त्म हो गया, चाहे रिलेशनशिप हो चाहे नौकरी हो, कई लोग नौकरियाँ छोड़ के घर बैठ जाते हैं, तो ये बेसिकली कुछ वर्क वक्त नहीं ख़त्म हुआ होता, वो ये मान के बैठ जाते हैं, उनको लगता है कि अब कुछ हो ही नहीं सकता, लेकिन ऐसी बात नहीं है। बात फिर वही है, प्रयास करोगे, प्रयास से सब कुछ हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। प्रयास और अभ्यास, यही सफलता का मूल मंत्र है। Thank you.